C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। Adhyay-15 है Thos Aakaron ka Chitran. पृष्ठ 301। प्रश्नावली 15.2। एक। एक समदूरीक बिंदुकित कागज का प्रयोग करते हुए निम्नलिखित आकृतियों में से प्रत्येक का एक समदूरीक चित्र खींचिए। यहाँ आकृति 15.15 भाग 1 से 4 में अलग-अलग आकृतियां दी गई हैं। 2। किसी घनाभ की विमाएं 5 सेंटीमीटर, 3 सेंटीमीटर और 2 सेंटीमीटर हैं। इस घनाभ के तीन भिन्न-भिन्न समदूरीक चित्र खींचिए। 3। 2 सेंटीमीटर किनारों वाले तीन घनों को परस्पर सटाकर रखते हुए एक घनाभ बनाया गया है। इस घनाभ का एक तिर्यक अथवा एक समदूरीक चित्र खींचिए। 4। निम्नलिखित समदूरीक आकारों में से प्रत्येक के लिए एक तिर्यक चित्र खींचिए। यहाँ दो अलग-अलग समदूरीक आकार दिए गए हैं। पृष्ठ 302। 5। निम्नलिखित में से प्रत्येक के लिए एक, एक तिर्यक चित्र और 2 एक समदूरीक चित्र खींचिए। ए 5 सेंटीमीटर, 3 सेंटीमीटर और 2 सेंटीमीटर विमाओं वाला एक घनाभ। क्या आपका चित्र अद्वितीय है? बी 4 सेंटीमीटर लंबे किनारे वाला एक घन। इस पुस्तक के अंत में एक समदूरीक शीट लगी है। आप इस पर अपने मित्र द्वारा निर्दिष्ट विमाओं के घन या घनाभ खींच सकते हैं। 15.4.3 Thos वस्तुओं का चित्रण। इन्हें कीजिए। कभी-कभी जब आप संयोजित या जुड़े हुए आकारों को देखते हैं तो इनमें से कुछ आपकी दृष्टि से छिप जाते हैं, अर्थात आपको दिखाई नहीं देते हैं। यहाँ चित्र में कुछ घन आपस में जुड़े हुए हैं और एक छात्र उन्हें देखकर सोच रहा है, कितने घन हैं।
यहाँ कुछ क्रियाकलाप दिए जा रहे हैं जिन्हें आप अपने खाली समय में करने का प्रयास कर सकते हैं। इनसे आपको कुछ ठोस वस्तुओं के चित्रण या उनके बारे में यह कल्पना करने में सहायता मिलेगी कि वे कैसे दिखाई देते हैं। आकृति पंद्रह दशमलव एक छह भाग एक से तीन में कुछ ठोस वस्तुओं के चित्र दिए गए हैं एवं सभी चित्रों के सामने एक तीर का चिन्ह बना हुआ है। कुछ घन लीजिए तथा उन्हें आकृति पंद्रह दशमलव एक छह में दर्शाए अनुसार व्यवस्थित कीजिए। अब अपने मित्र से पूछिए कि वह इसका अनुमान लगाए कि तीर के चिन्ह के अनुसार इसको देखने पर कितने घन दिखाई देते हैं। प्रयास कीजिए। यह अनुमान लगाने का प्रयत्न कीजिए कि निम्नलिखित व्यवस्थाओं में घनों की संख्या कितनी है। आकृति पंद्रह दशमलव एक सात। यहाँ इस आकृति में एक से तीन भागों में अलग-अलग व्यवस्थाओं में घनों को लगाया गया है। आपको घनों की संख्या बतानी है। पृष्ठ 303। इस प्रकार का चित्रीयकरण बहुत सहायक होता है। मान लीजिए आप ऐसे घनों को जोड़कर एक घनाभ बनाते हैं। इस स्थिति में आप यह अनुमान लगा सकते हैं कि उस घनाभ की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्या होगी। उदाहरण दो, यदि दो सेंटीमीटर गुणा दो सेंटीमीटर गुणा दो सेंटीमीटर विमाओं वाले दो घनों को परस्पर सटाकर रखा जाए तो परिणामी घनाभ की विमाएँ क्या होंगी? हल, जैसा कि आप देख सकते हैं, आकृति पंद्रह दशमलव एक आठ, जब घनों को सटा कर रखा जाता है तो केवल लंबाई ही एक ऐसा मापन है जिसमें वृद्धि हुई है। यह दो जमा दो बराबर चार सेंटीमीटर हो जाती है। घनाभ की चौड़ाई बराबर दो सेंटीमीटर है और ऊंचाई भी बराबर दो सेंटीमीटर है। यहाँ आकृति पंद्रह दशमलव एक आठ में दो घनों को परस्पर सटा हुआ दिखाया गया है और उनकी अलग-अलग विमाएँ भी दर्शाई गई हैं। प्रयास कीजिए। एक, दो पासों को आकृति में दर्शाए अनुसार परस्पर सटा कर रखा गया है। क्या आप बता सकते हैं कि निम्नलिखित फलकों के विपरीत फलकों पर अंकित बिंदुओं का योग क्या होगा?
ए पाँच जमा छः, बी चार जमा तीन। याद रखिए कि एक पासे पर सम्मुख फलकों पर अंकित संख्याओं का योग सदैव सात होता है। यहाँ आकृति पंद्रह दशमलव एक नौ में दो पासों को सटा कर रखा दिखाया गया है और दोनों पर अंकित बिंदुओं का Phalak सामने और ऊपर से दिख रहा है। एक पासे का बाईं तरफ का एक Phalak भी नजर आ रहा है। सामने के फलकों पर अंकित बिंदु हैं पाँच और छह, ऊपर के फलकों पर अंकित बिंदु हैं चार और तीन, जो कि भाग ए और बी के प्रश्न हैं। दो दो सेंटीमीटर किनारों वाले तीन घनों को परस्पर सटा कर रखते हुए एक घनाभ बनाया गया है। इस घनाभ का एक तिर्यक चित्र बनाने का प्रयास कीजिए और बताइए कि इसकी लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई क्या हो सकती है। पंद्रह दशमलव पाँच किसी ठोस के विभिन्न भागों को देखना। आइए अब इस पर चर्चा करें कि एक थ्री डी वस्तु को किस प्रकार विभिन्न विधियों से देखा जा सकता है। पंद्रह दशमलव पाँच दशमलव एक किसी वस्तु को देखने की एक विधि है उसे काटना या उसके पतले टुकड़े करना। टुकड़े करने वाला खेल। यहाँ एक डबल रोटी यानी ब्रेड दी हुई है। आकृति पंद्रह दशमलव दो शून्य। यह वर्गाकार आधार वाले एक घनाभ जैसा है। आप चाकू से इसके टुकड़े कीजिए। आकृति पंद्रह दशमलव दो शून्य में डबल रोटी यानी ब्रेड के टुकड़े किए हुए नजर आ रहे हैं। जब आप इसे ऊर्ध्वाधर रूप से काटते हैं तो आपको अनेक टुकड़े प्राप्त हो जाते हैं, जैसा आकृति पंद्रह दशमलव दो शून्य में दर्शाया गया है। एक टुकड़े का प्रत्येक Phalak एक वर्ग है। हम इस Phalak को डबल रोटी की एक अनुप्रस्थ काट यानी क्रॉस सेक्शन कहते हैं। वस्तुतः इस स्थिति में अनुप्रस्थ काट लगभग एक वर्ग है। ध्यान रखिए, यदि आपका यह काटना या कटाव ऊर्ध्वाधर नहीं होगा तो आपको एक भिन्न अनुप्रस्थ काट प्राप्त हो सकती है। इसके बारे में सोचिए। आपके द्वारा प्राप्त अनुप्रस्थ काट की परिसीमा एक तल आकृति है। क्या आप इसे देख रहे हैं?
पृष्ठ 304। एक रसोई खेल। क्या आपने सब्जियों के अनुप्रस्थ काट के आकारों पर ध्यान दिया है जब उन्हें रसोई में पकाने के लिए काटा जाता है? विभिन्न टुकड़ों को देखिए तथा सब्जियों को काटने से प्राप्त अनुप्रस्थ काट के आकारों से परिचित हो जाइए। इसे खेलिए। निम्नलिखित ठोसों के मिट्टी या प्लास्टिक की मिट्टी के मॉडल यानी मॉडल्स बनाइए तथा इनको ऊर्ध्वाधर या क्षैतिज रूप से काटिए। अपने द्वारा प्राप्त अनुप्रस्थ काटों के रफ यानी रफ चित्र खींचिए। जहां भी संभव हो इनके नाम भी लिखिए। आकृति 15.21 में अलग-अलग Thos aakar दिखाए गए हैं। घनाभ, बेलन, पिरामिड, गोल, शंकु। प्रश्नावली 15.3। एक, आपको कौन सा अनुप्रस्थ काट प्राप्त होती है जब आप निम्नलिखित ठोसों को एक ऊर्ध्वाधर रूप से और दो क्षैतिज रूप से काटते हैं? ए एक ईंट, बी एक गोल सेब, सी एक पासा, डी एक बेलनाकार पाइप, ई एक आइसक्रीम शंकु। 15.5.2 एक अन्य विधि छाया खेल वाली है। एक छाया खेल। यह समझाने के लिए कि किस प्रकार त्रिविमीय वस्तुओं को द्विविमीय आकारों के रूप में देखा जा सकता है, छायाएं इनके अच्छे या सुंदर उदाहरण हैं। क्या आपने कभी एक छाया खेल यानी शैडो प्ले देखा है? यह एक प्रकार का मनोरंजन है जिसमें सुस्पष्ट ठोस आकृतियों को एक प्रकाशमय स्रोत के सामने रखकर उनके गतिमान प्रतिबिंबों के भ्रम उत्पन्न किए जाते हैं। इसमें Ganit की अवधारणाओं का कुछ अप्रत्यक्ष रूप से प्रयोग होता है। आपको इस क्रियाकलाप के लिए एक प्रकाश के स्रोत तथा कुछ Thos आकारों की आवश्यकता होगी। यदि आपके पास एक ओवरहेड प्रोजेक्टर है तो ठोस को बल्ब के अंतर्गत रखिए और इनकी खोज कीजिए। आकृति 15.22 में एक हाथ को प्रकाश के स्रोत के सामने रखकर उससे उत्पन्न छाया दिखाई गई है। एक शंकु के ठीक सामने एक टॉर्च का प्रकाश डालिए। यह पर्दे पर किस प्रकार की छाया दर्शाता है? आकृति 15.23। ठोस तीन विमाओं वाला है। इसकी छाया की कितनी विमाएं हैं?
यदि आप इस खेल में शंकु के स्थान पर एक घन को टॉर्च के सामने रखें तो आपको किस प्रकार की छाया प्राप्त होगी? एक अन्य चित्र में एक कप सूर्य के प्रकाश में रखा गया है, जिससे उसकी छाया दूसरी तरफ़ बन रही है। पृष्ठ 305। प्रकाश के स्रोत की विभिन्न स्थितियों तथा ठोस वस्तु की विभिन्न स्थितियों को लेकर प्रयोग कीजिए। प्राप्त की गई छायाओं के आकारों तथा मापों पर इनके प्रभावों का अध्ययन कीजिए। यहाँ एक और मनोरंजक प्रयोग दिया जा रहा है, जिसे संभवतः आप पहले ही कर चुके होंगे। एक वृत्ताकार चाय के प्याले को खुले में रख दीजिए, जब दोपहर 12 बजे के समय सूर्य उसके ठीक ऊपर हो। इसे आकृति 15.24 में दिखाया गया है। आपको उसकी छाया कैसी दिखाई देती है? क्या यह छाया एक ही प्रकार की रहती है? ए प्रातःकाल और बी सायंकाल। भाग दो, आकृति 15.24 भाग एक से तीन यहाँ दिखाए गए हैं। सूर्य की स्थितियों और प्रेक्षण के समयों के अनुसार छायाओं का अध्ययन कीजिए। प्रश्नावली 15.4 एक, निम्नलिखित ठोसों के ठीक ऊपर एक जलता हुआ बल्ब रखा गया है। प्रत्येक स्थिति में प्राप्त छाया के आकार का नाम बताइए। इस छाया का एक रफ चित्र बनाने का प्रयास कीजिए। पहले आप प्रयोग करने का प्रयास करें और फिर उत्तर दें। भाग एक में एक गेंद, भाग दो में एक बेलनाकार पाइप और भाग तीन में एक पुस्तक जलते हुए बल्ब के ठीक नीचे रखे गए हैं। दो, यहाँ कुछ 3D वस्तुओं की छायाएँ दी गई हैं जो उन्हें एक ओवरहेड प्रोजेक्टर के लैंप यानी बल्ब के अंतर्गत या नीचे रखकर प्राप्त की गई हैं। प्रत्येक छाया से मिलान वाले ठोस की पहचान कीजिए। इनमें एक से अधिक उत्तर हो सकते हैं। एक वृत्त, एक वर्ग, एक त्रिभुज, एक आयत। यहाँ चार अलग-अलग भागों में चार अलग-अलग छायाओं के आकार दिए गए हैं। वृत्त, वर्ग, त्रिभुज, आयत। पृष्ठ 306। तीन, जाँच कीजिए कि क्या ये कथन सत्य हैं। एक, एक घन एक आयत के आकार की छाया दे सकता है। दो, एक घन एक षड्भुज के आकार की छाया दे सकता है।
पंद्रह दशमलव पाँच दशमलव तीन। एक तीसरी विधि यह है कि इसके विभिन्न दृश्य देखने के लिए इसे कुछ विशेष कोणों से देखा जाए। कोई भी व्यक्ति किसी वस्तु को उसके सामने से या उसकी एक ओर यानी पार्श्व से या उसके ऊपर से देख सकता है। प्रत्येक बार उसे एक भिन्न दृश्य मिलेगा। आकृति पंद्रह दशमलव दो पाँच। यहाँ तीन अलग-अलग जगहों से देखे गए चित्र दिखाए गए हैं। सामने से दृश्य, पार्श्व दृश्य, ऊपर से दृश्य। यहाँ एक उदाहरण दिया जा रहा है जिसमें कोई व्यक्ति एक भवन के विभिन्न दृश्य प्राप्त कर सकता है। आकृति पंद्रह दशमलव दो छह। भवन, सामने का दृश्य, पार्श्व दृश्य, ऊपर का दृश्य। आप इन्हें घनों को जोड़ने से बनी आकृतियों के लिए भी कर सकते हैं। आकृति पंद्रह दशमलव दो सात में घनों के अलग-अलग जोड़ दिए गए हैं। घनों को एक साथ रखकर ठोस बनाइए और फिर उन्हें विभिन्न दिशाओं से देखकर उनके ऊपर बताए अनुसार चित्र बनाने का प्रयत्न कीजिए। पृष्ठ 307। प्रयास कीजिए। एक, प्रत्येक ठोस के लिए तीन दृश्य एक, दो और तीन दिए हैं। प्रत्येक ठोस के लिए संगत ऊपर के, सामने के और पार्श्व दृश्यों की पहचान कीजिए। यहाँ Thos Aakaron ka Chitran दिए गए हैं और सामने उसके दृश्यों के बारे में बताना है। आपके लिए खाली जगहें दी गई हैं। सामने, पार्श्व और ऊपर से देखने पर ठोस कैसा दिखाई देगा, यही आपको सोचना है। दूसरे चित्र में कुछ घनों को जोड़ा गया है और आपको अलग-अलग दिशाओं से सामने से देखने पर वो कैसा लगेगा बताना है। तीसरे दृश्य में पांच घनों को एक साथ जोड़ा गया है। सामने, पार्श्व और ऊपर से देखने पर ये कैसे लगेंगे, ये बताना है। चित्र में एक ठोस त्रिभुज दिया गया है जिसे सामने, पार्श्व और ऊपर से देखने पर वो कैसा लगेगा बताना है। दो, नीचे दिए प्रत्येक ठोस का तीर द्वारा सूचित दिशा से उसे देखने पर एक दृश्य खींचिए। यहाँ तीन अलग-अलग Thos aakar दिए गए हैं। सभी के सामने अलग-अलग दिशाओं में तीर द्वारा सूचित दिशा बताई गई है। पृष्ठ 308। हमने क्या चर्चा की?
एक, वृत्त, वर्ग, आयत, चतुर्भुज और त्रिभुज समतल आकृतियों के उदाहरण हैं तथा घन, घनाभ, गोला, बेलन, शंकु और पिरामिड Thos आकारों के उदाहरण हैं। दो, समतल आकृतियों की दो विमाएँ संक्षिप्त में 2D होती हैं तथा Thos आकारों की तीन विमाएँ संक्षिप्त में 3D होती हैं। तीन, Thos aakar के कोने उसके shirsh, उसके ढांचे के रेखाखंड उसके किनारे या कोर तथा उसके सपाट पृष्ठ उसके Phalak कहलाते हैं। चार, ठोस का एक जाल दो विमाओं में एक ऐसा ढांचा या रूपरेखा है जिसे मोड़कर वह ठोस प्राप्त हो जाता है। एक ही ठोस के अनेक प्रकार के जाल हो सकते हैं। पांच, वास्तविक रूप से Thos आकारों को सपाट पृष्ठों जैसे कागज पर खींचा जा सकता है। हम इसे 3D ठोस का 2D निरूपण कहते हैं। छह, एक ठोस के दो प्रकार के चित्र बनाना संभव है। ए, एक तिर्यक चित्र जिसमें लंबाइयां समानुपाती नहीं होती हैं, फिर भी यह ठोस के रूप के बारे में सभी महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान कर देता है। बी, एक समदूरीक चित्र को एक समदूरीक बिंदुकित कागज पर खींचा जाता है जिसका एक प्रतिदर्श इस पुस्तक के अंत में दिया गया है। किसी ठोस के एक Samdurik Chitra में लंबाइयों को समानुपाती रखा जाता है। सात, Thos आकारों का चित्रण एक बहुत ही उपयोगी कौशल है। आपको Thos aakar के छिपे हुए भाग दिखाई दे जाने चाहिए। आठ, एक ठोस के विभिन्न भागों को अनेक विधियों से देखा जा सकता है। ए, एक विधि यह है कि दिए हुए आकार को काट लिया जाए। इससे हमें ठोस का एक अनुप्रस्थ काट प्राप्त हो जाती है। बी, एक अन्य विधि यह है कि एक 3D आकार की एक 2D छाया देखी जाए। सी, तीसरी विधि यह है कि Thos aakar को विभिन्न कोणों से देखा जाए। देखे गए आकार का सामने का दृश्य, पार्श्व दृश्य और ऊपर का दृश्य हमें उस आकार के बारे में बहुत अधिक जानकारी प्रदान कर सकते हैं। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक विकास सांगवान, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक।
निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.